चात आंदुलित है आपके घर को पैते घर को टार्गेट किया गया लेखे सबसे बड़ी बात क्या है कि जो अगनी पत्थ जो हमारा योजना है उसके बारे में हमारे चात्र नहीं समझ पाए और हमारे चात्र वैसे गलत काम करी नहीं सकते हैं क्योंकि यह जो है टोटल के तो इस योजना को जब आप देखेंगे कि आखिर अगनी पत्य योजना क्या है? अगनी पत्य योजना है एक प्रशिक्षित करना, एक स्किल्ड को कितना बढ़ावा हम दे सकते हैं, और वो सैन ने मादयम से, उसमें हमारा ये नहीं है कि सिर्फ सैन ही मादयम होगा, उसमें सर पाणे सात साल में में तो बहर सैर साल में दॉष साल में भाधसा है कनफोन एपकरी कलें हैं सब्सक्राइब करें तो ठीम कोरते हैं फ़िकिति मैं शल्यरों कीपक लिएBACK करें सबूंद नहीं दा आला टाइग में प्जलों के उन गदाने उन आपको अपनों। समझना पड़ेगा एक अंसेप्ट सारे 17 साल इंटर किये हैं उनको ग्रेजुट का भी उनको सौर्टिफिकेट मिलेगा चार साल के ट्रेंडिंग में और जब ट्रेंड हो जाएंगे सेना से तो फर्स्ट साल में उनको क्या मिल रहा है कोई मुफ्त में तो नहीं हम कौसल ट्रे में 2,52,000 रुपया मिला दूसरे साल में हमको सरकार जो दे रही है वो 30,000 रुपया दे रही है और दूसरे साल में जो हमारे पास जो पैसे आएंगे उसमें 10,000 की कटवती करके हम हाथ में 23,000 रुपय लेंगे तो कितना मिला 2,76,000 रुपया मिला तीसरे साल में जो हमको मिले हम तीन लाग रुपय का हम RC Quebec यह जो अपने परिवार को हम चला सकते हैं और चौथे वर्ष में जो 40,000 है जिसमें 12,000 कट रहा है हम 3,36,000 रुपया जो है हमको चौथे वर्ष में मिल रहा है अगर सब वर्ष का एक साथ हम मिला दे तो 11,64,000 रुपया हम 4 साल में मिल पा रहा है अब बताइए कि कौन सा हम काम करते रहेंगे एजुकेशन में कि हमको इतना पैसा मिलेगा कोई स्किल्ड भी हम नहीं है और इसमें हम स्किल्ड भी हो गए और 11,64,000 तो हमें हाथ में मिला और 4 साल के बाद जब हमें अगनी प्रसत्त पत्र जो हमको मिलता है जो हम कहते हैं उसको हम कहते हैं अगनी वीर कौसल परमान पत्र अगनी वीर कौसल परमान पत्र जो हमें मिलेगा उस अगनी बीर कौसल प्रमान पत्र मिलने के साथ साथ हमको 11,70,000 रुपया मिल रहा है तो दोनों पैसे को अगर हम मिला देते हैं कि पहले का भी 11,64,000 और बाद का भी हम मिला दे तो कितना हो गया आपको? कलगबग हमको लगता है कि 23,00,000 हो गया तो 23,00,000 अपने ट्रेनिंग पिरियड में हम गयन कर लिए और जब मेरे हाथ में स्किल्ड रहेगा तो 130,00 करोड की जनता है और कितना उसमें उनका डिमांड है और जब पास प्रशिक्षी था वही करेंगे उसके बाद भी अगर हमारे मन में संसह है कि हम क्या करेंगे चार साल के बाद हम अगनी वीर क्या करेंगे तो क्या करेंगे तो 12,00,000 रुपईये का दवीतिये पैकेज आपके जीवन में नई सुरुवात करने के लिए मिल गई उसके बाद आपकी बैंक के लोन में आपको प्रात्मिक्ता मिलेगी और उसके बाद आपके आगे पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं उसमें भी आपको प्रात्मिक्ता मिलेगी बारवी में अगर समकष्प्रमान पत्र के आगे की पढ़ाई के लिए वीजिंग कोर्स की भी विवस्ता आपको की गई है करना चाहते हैं तो उसमें भी मिलेगा कई राजियों में जो है C.A.P.F. के तहद में आपको असम राइफल्स हो पुलिस हम संबद बलों में भी प्राथिविक्ता मिलेगी उस ट्रेंडिंग से उसके अलावा इंजिनियर में केनी कानून ब्यवस्था जैसे विविन छेत्र में कारे का अनुभाव के लिए वो स्किल का आपको नंबर मिलेगा चौथा है कि परमुप कंपनी और सेक्टरों में जैसे आई टी सिकूरिटी इंजिनियरिंग कुसल और अनुसासित अगनी वीर को प्राल्विक्तिया देने की घोषना पहले ही सरकार कर चुकी है तो इस क्या चाहिए हम को जब हम स्कॉलर्सीप में हम कर रहे हैं हम चार साल में अपनी पढ़ाई भी जारी रखें और हम अपना स्कॉलर्सीप कर रहे हैं क्योंकि हम में समकस का हमको ट्रेणिंग मिल रहा है जब ट्रेणिंग मिल रहा है तो इसको कॉसल विकास का हम कहेंगे कैसे हम कॉसल विकास करते हैं तो छोटा ट्रेणिंग होता है ये बड़ी ट्रेणिंग है आपको बड़ा पैसा मिलता है उसमें जो हमारे स्किल्ड बच्चे होंगे उसमे रोटी शेक रहे हैं और जनता का समान का सत्या नास कर रहे हैं जो हमारा गाड़ी कमाई का चाहे ट्रेन हो चाहे इस्टेशन हो चाहे किसी की प्राइवेट प्रोपर्टी हो इन सब को अगर नास करने का कोई काम किया है ति विपक्ष के गुंडे जो हैं वो काम कर रहे हैं भाजपा के मंत्री भाजपा के अध्याक्ष भाजपा करजाले पर हमला हो रहा है वेतिया सासाराम में भाजपा करजाले पर आपके अध्याक्ष के घर आवाद नहीं सबसे बड़ी बात है कि ये भाजपा को टार्गेट बनाया है क्योंकि भाजपा के मंत्री ने मंत्री तो ह जितने कड़ी से कड़ी करवाई हो सके उसको करने की आउशकता है। आपके यहां कितना हानी हो पाई है। तरह नहीं कर सकता है। यह रचे हुए विप्रक्षी नेताओं का जो साजिश है वो साजिश का खुलासा हो रहा है और खुलासा हो भी जाएगा और इस पर जितने कड़ी कड़वाई हो सकती उतनी करने की जगुवत है।